हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं S D kitchen and easy life. Friends, क्या आपके बाथरूम के टाइल्स भी इतने गंदे हो गए हैं, जिद्दी दाग हो गई है और आप बहुत तरह के तरीके आजमा चुके हैं टाइल्स साफ़ करने के और फिर भी रिज़ल्ट ज़ीरो आता है। मैंने भी बहुत कोशिश की है साफ़ करने के, बहुत सारे वीडियो मैंने देखे हैं साफ़ करने के, उसे अप्लाई भी किया है, लेकिन रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं आता है। ये जो साबुन, सर्फ और पानी के जो जिद्दी दाग हो जाते हैं वो बिल्कुल भी साफ़ नहीं होते हैं। तो आज मैं आपको ऐसा तरीका बताऊंगी जिसे आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। आज मैं ऐसा ज़बरदस्त तरीका लाई हूं जिससे आप बहुत ही कम पैसे में और बिना स्क्रबर के बहुत ही कम मेहनत में आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। और यहाँ पे मैं आपको रिज़ल्ट दिखा देती हूँ। देखिए पहले कितनी गंदी टाइल्स थी और अब देखिए कितनी साफ़ सुथरी और चमक गई है टाइल्स, एकदम बाथरूम साफ़ सुथरा हो गया है। तो जो रेमेडी मैंने बनाई है और जो तरीका अपनाया है टाइल्स को साफ़ करने की, अगर आपको थोड़ी भी ये हेल्पफुल लगे तो इसे दूसरे के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उसकी भी हेल्प हो सके। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ टाइल्स क्लीनिंग के लिए मैंने ये लिक्विड कैसे तैयार किया है और कौन से तरीके से टाइल्स को साफ़ किया है। तो यहाँ पे मैंने डिटर्जेंट टिकिया लिया है जिससे हम कपड़े धोते हैं। तो ये दस रुपये वाले डिटर्जेंट टिकिया है, आप जो भी यूज़ करते हैं उसे ले लीजिए। टाइल्स क्लीनिंग के लिए हम इसी टिक्के का यूज़ करेंगे। तो पहले इसे हम पैकेट में से निकाल लेते हैं और अब हम ग्रेटर लेंगे और ग्रेटर से मोटे वाले साइड से साबुन को ग्रेट कर लेंगे। और यहाँ पे साबुन को मैंने ग्रेट कर लिया है। तो आधे साबुन का ही इस्तेमाल करेंगे, आधे साबुन को रख देना है। तो यहाँ पे साबुन हमारा ग्रेट हो गया है। और अब हम लेंगे एक मोटे तले का बर्तन और इसमें डालेंगे हम एक कप के लगभग पानी। और अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ साबुन। और अब हम गैस को ऑन कर देंगे और साबुन को मेल्ट होने तक पकने देंगे। साबुन जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे तीन चार मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट हो चुका है, साबुन हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है और लिक्विड थोड़ा गाढ़ा हो गया है। और अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब इस साबुन के लिक्विड को हम गैस से नीचे उतार के और इसे हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे। जब ये हल्का गुनगुना रहे तो इसमें हमें डाल देना है विनेगर। तो यहाँ पे हम विनेगर का इस्तेमाल करेंगे टाइल्स को क्लीन करने के लिए। तो इसमें हमें चार से पाँच चम्मच विनेगर का डाल देना है।
अब विनेगर को साबुन के इस लिक्विड में अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा टाइल्स क्लीनिंग के लिए ये लिक्विड बनके तैयार हो गया है। तो इसे कैसे अप्लाई करना है ये भी मैं आपको बताऊंगी, इसका भी एक तरीका है। तो यहाँ पे ये लिक्विड थोड़ा गुनगुना रहना चाहिए। इसे आप किसी भी पुराने बर्तन में डाल लीजिए। तो इस लिक्विड को टाइल्स पे अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है कि जहाँ जहाँ जमी हुई गंदगी है उस पर आपको पूरे बाथरूम के टाइल्स पे थोड़ा गर्म पानी डालना है। गर्म ज़्यादा नहीं होना चाहिए पानी, गुनगुना से थोड़ा ज़्यादा गर्म रहेगा, इतना ही गर्म पानी रखना है और चारों तरफ टाइल्स पे आपको इसे डाल देना है। गर्म पानी डालने से जो भी गंदगी उस पर जमी हुई है वो थोड़ी नरम पड़ जाएगी, तो साफ़ करने में बहुत ही आसानी हो जाएगा। और अब हम इस लिक्विड को टाइल्स के ऊपर अप्लाई करेंगे। तो इससे पहले आप अपने हाथों में ग्लव्स ज़रूर पहन लीजिएगा, इसके बाद ही आप टाइल्स की सफाई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने फोम लिया है और फोम से ही मैं सारे टाइल्स पे इस लिक्विड को अप्लाई कर दूँगी। आप इसे चाहें तो स्प्रे बोतल में भर सकते हैं या जैसे भी आपको सुविधा हो उस अनुसार आप इसे पूरे टाइल्स पे लगा दीजिएगा। और जहाँ जहाँ बिल्कुल मोटे परत जम गए हैं और एकदम ज़िद्दी दाग हो गए हैं वहाँ वहाँ लिक्विड थोड़ा ज़्यादा लगाना है। तो इसी तरीके से हम पूरे टाइल्स पे इसे अच्छी तरीके से लगा देंगे। इस लिक्विड को जब भी आप लगाइएगा तो लिक्विड थोड़ा सा गुनगुना होना चाहिए, इससे अच्छा रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे सारे टाइल्स पे हमें इसे अच्छी तरीके से लगा देना है। और यहाँ पे मैंने चारों तरफ टाइल्स पे अच्छे से लिक्विड को लगा दिया है और अब हमें इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देना है। तो यहाँ पे पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है लिक्विड को लगाए हुए। तो यहाँ पे पचास परसेंट काम हो चुका है और अब हमें टाइल्स को चमकाने के लिए हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट लाने के लिए मैं इस काले चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। ये बहुत ज़रूरी है टाइल्स को चमकाने के लिए। इससे आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ेगा और हंड्रेड परसेंट आपको रिज़ल्ट मिलेगा। तो इसी से हमें टाइल्स को साफ़ करना है। और चलिए मैं इसका कमाल दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए बहुत गाढ़ा और ज़िद्दी दाग है, यहाँ पे मैं आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। मिनटों में, चुटकियों में ये साफ़ हो जाएगा। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कितना अच्छे से ये चमक गया है। बिल्कुल अभी मैंने थोड़ा सा ही साफ़ किया है और यहाँ पे देखिए एकदम बढ़िया से ये टाइल्स साफ़ हो गया है। तो बीच बीच में गुनगुने पानी का इस्तेमाल करते हुए टाइल्स को साफ़ करना है। इससे टाइल्स की जो जमी हुई गंदगी है वो एकदम आसानी से साफ़ हो जाएगी। तो इसी तरीके से हम चारों तरफ टाइल्स को रगड़ते हुए साफ़ कर लेंगे। और यहाँ पे आप देखिए एकदम मोटा परत हो गया है, बिल्कुल जिद्दी दाग है। तो यहाँ पे थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल के और इसे हम लगातार चार पाँच मिनट के लिए रगड़ेंगे।
तो यहाँ पे ये बहुत ही मोटा परत हो गया था, एकदम जिद्दी दाग। तो यहाँ पे देखिए चार पाँच मिनट ही रगड़ने में एकदम आसानी से ये साफ़ हो गया है। तो इसी तरीके से हम गर्म पानी का इस्तेमाल करते हुए सारे टाइल्स पे अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लेंगे। और जहाँ भी मोटा परत है वहाँ पे फिर से आप लिक्विड लगा के और इस काले चीज़ से अच्छे से रगड़ लीजिएगा, तो एकदम अच्छे से आपका टाइल्स साफ़ हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मोटे से मोटे परत, एकदम जिद्दी दाग आसानी से साफ़ होते जा रहे हैं। और ये सारा कमाल इस काले चीज़ का है, इससे बहुत ही आसान हो जाता है टाइल्स साफ़ करना। तो इसे मैं आपको बताऊंगी कि ये क्या चीज़ है और ये कहाँ पे मिलता है। इसे आप आसानी से सारे टाइल्स को साफ़ कर सकते हैं। और अब हम टाइल्स को नॉर्मल पानी से धो लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी जिद्दी दाग थी, कितनी मोटी मोटी परत हो गई थी टाइल्स पे। और अब देखिए कितनी साफ़ सुथरी और एकदम चमक गई है हमारी टाइल्स। और यहाँ देखिए टाइल्स साफ़ करने के लिए जो मैंने लिक्विड बनाया था उसमें से इतना बच भी गया है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ ये काली चीज़ क्या है। और ये मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है और बहुत ही अमेजिंग ये चीज़ है। इससे आप कहीं भी जमी हुई दाग फर्श पे हो या टाइल्स पे हो बहुत आसानी से साफ़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये है सैंड पेपर। सैंड पेपर आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और ये सैंड पेपर आपको कहीं भी जमी से जमी गंदगी को साफ़ करने में बहुत ही हेल्प करता है, आपकी मेहनत को कम कर देता है, आपके समय को भी बचाता है। तो बहुत काम की चीज़ है ये सैंड पेपर। तो इसे आप हमेशा सफाई में ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। तो यहाँ पे आप सैंड पेपर और इस लिक्विड का कमाल देख सकते हैं। अगर टाइल्स साफ़ करने का ये तरीका आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।